नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ashoka the exam guru पर। उम्मीद है आप सब स्वस्थ होंगे, बेहतर होंगे और घर पर रहकर अपनी तैयारी को और भी बेहतरीन ढंग से आगे बढ़ा पा रहे होंगे। जैसा कि मेरे प्यारे साथियों, हम पिछली क्लास में भिन्न टॉपिक पढ़ रहे थे और उसमें याद होगा आपको हमने भिन्नों का कैसे करके जोड़ा जाता है, कैसे करके घटाया जाता है, उस पर हमने चर्चा की थी। प्यारे साथियों, आज की क्लास में कैसे करके भिन्नों की गुणा की जाती है, कैसे करके भाग किया जाता है, साथ ही साथ कुछ और बेहतरीन जिसमें कुछ सीरीज होती है और उन सीरीज पर आधारित कुछ ट्रिक्स का इस्तेमाल करके उनको सॉल्व किया जाता है, प्रश्न पूछे जाते हैं, उन सभी पर भी हम चर्चा करेंगे। कोशिश करेंगे कि आज की क्लास में ये टॉपिक आपका पूरी तरीके से फिनिश हो जाए। तो मेरे प्यारे साथियों, बिना देर के स्टार्ट कर रहे हैं आज की क्लास। अगर आपको क्लास पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हाँ, यदि आप हमें पहली बार देख रहे हैं तो आपको बता दें कि हम बहुत सारे टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं, पहले ही प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, उन सभी को जाकर, सभी क्लासेस को जाकर आप देख सकते हैं। प्यारे साथियों, चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास। तो सबसे पहले बात करेंगे गुणा करने की। तो देखिए प्यारे साथियों, गुणा हम आसानी से कर लेते हैं किसी भी भिन्न की। जैसे मान लीजिए मैं लिखा हुआ है 5 अपॉन आपका 6 लिखा हुआ है और ये यहाँ पर लिखा हुआ है 7 अपॉन मान लीजिए आपका लिखा हुआ है 3, राइट। देखिए प्यारे साथियों, यहाँ पर डायरेक्ट हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, अंशों अंशों की गुणा कर सकते हैं और हर हर की गुणा कर सकते हैं। सबसे पहले कोशिश इस बात को लेकर करेंगे कि अगर कोई संख्या कैंसिल हो, देखो यहाँ पर कुछ कैंसिल हो रहा है आपस में, इन दोनों में कुछ कैंसिल नहीं हो रहा। क्या इन दोनों में किसी संख्या से ये कैंसिल हो सकते हैं? नहीं हो रहा। अगर नहीं हो रहा तो क्या आपस में ऐसे करके तिरछे में कैंसिल हो सकते हैं? यहाँ पर भी देखो 5 और 3 है, ये भी किसी संख्या से कैंसिल नहीं होंगे। इसी तरह 7 और 6 है, यहाँ पर भी ये कैंसिल नहीं हो रहे। तो कैंसिल नहीं हो रहा, कुछ भी सिंप्लीफाई नहीं हो रहा, तो आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर लोगे तो 7 पंजे हो जाएगा यहाँ पर 35 और यहाँ पर आप देखेंगे तो 6 तिया यानी 6 3 जा हो जाएगा 18। तो फाइनली इस सवाल का जो आंसर है, अगर मल्टीप्लाई करने को बोलेंगे तो यहाँ पर सीधे सीधे गुणा करने पर ये आपका बन जाएगा आसानी से। ठीक उसी प्रकार अगर मैं आगे बढ़ूँ, मैंने बोला आपका 4 अपॉन मान लीजिए 9 लिखा है और मैंने बोला 3 अपॉन आपका 2 लिखा हुआ है। तो देखो यहाँ से इन दोनों में तो कुछ कैंसिल नहीं हो रहा, इन दोनों में कुछ भी सिंप्लीफाई नहीं हो रहा, लेकिन यहाँ से 2 एकम 2 कर लेंगे और 2 दूनी कितना हो जाएगा 4, 3 1 जा 3 और 3 3 जा हो जाता है 9। तो यहाँ पर आप देखेंगे 2 1 जा यानी 2 एकम 2 अपॉन में 3 एकम 3, ये इस तरह से बन जाएगा, राइट। आपको समझ में सब कुछ यहाँ तक आ रहा होगा। अगर मान लीजिए लिखा हुआ है 15 अपॉन 16 इंटू 4 अपॉन 5 और यहाँ पर लिखा हुआ है 1 अपॉन 3, ऐसे लिखा हुआ है। तो यहाँ पर भी सेम कंडीशन, देखो 5 5 एकम 5, 5 तिया 15 और कुछ कटेगा, 4 एकम 4, 4 चौक कितना 16। अब देखो यहाँ से ये भी कैंसिल हो सकता है, ठीक। मतलब क्या है, अगर ऊपर वाली संख्या यानी अंश से हर में कुछ भी लिखा हो और गुणे का साइन, देखो गुणे का साइन लगा हो तो अंश से आपका चाहे यहाँ पर हो चाहे यहाँ पर हो कोई भी हर कैंसिल हो सकता है। तो 3 1 जा 3 है, 3 एकम 3, 3 एकम 3 हो रहा है। अब ऊपर देखो 1 इंटू 1 इंटू 1 यहाँ पर हो जाएगा आपका 1 और अपॉन में 1 इंटू 1 इंटू 4, तो 4 एकम 4 एकम कितना 4, तो 1 अपॉन 4 इसका आंसर हो जाएगा। बात क्लियर है? अगर समझ में आ रहा है तो लाइक ठोको फटाफट जल्दी से, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे। जैसे मान लीजिए कोई एक और सवाल ले लेते हैं, फिर हम भाग पर चलेंगे। मान लीजिए लिखा हुआ है 26 अपॉन लिखा हुआ है 13 और इंटू 7 अपॉन है 8 और मल्टीप्लाई में लिख दिया 16 अपॉन मान लीजिए 19 लिखा हुआ है इस तरह से। तो देखो क्या इससे ये कैंसिल हो जाएगा? बिल्कुल, 13 एकम 13 और 13 दूनी 26, फिर 2 से काटो 2 चौक हो जाएगा 8, ठीक। अब देखो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, 4 एकम 4, 4 चौक 16। अब देखो मेरे प्यारे साथी, 4 से यहाँ पर कुछ भी कैंसिल नहीं, 2 से कैंसिल हो रहा, नहीं 4 से, 7 से भी कुछ कैंसिल नहीं हो रहा। तो देखो ऊपर तो यहाँ पर 1 बचेगा, 7 चौक हो जाएगा 28, 7 चौक हो जाएगा 28 और अपॉन में देखो 19 एकम 19, ठीक 19, तो ये हमारा हो जाएगा 28 अपॉन 19। बताओ क्लियर है सभी को? तो इस तरह से गुणा करते हैं। बस ध्यान रहे मेरे प्यारे साथियों कि हमें ध्यान रखना है, अगर ऊपर नीचे कुछ कैंसिल हो रहा तो कैंसिल कर लेते हैं, या फिर तिरछे में इस तरह से अंश को हर से, किसी भी अंश को किसी भी हर से कैंसिल कर सकते हैं या आपस में सिंप्लीफाई कर सकते हैं। ऐसी किसी भी हर को किसी भी अंश से सिंप्लीफाई कर सकते हैं। बात क्लियर है? तो ये हमारे इस तरह से भिन्नों को गुणा करते हैं। अब आइए आगे बढ़ेंगे, भिन्नों का भाग किस तरह से करा जाता है, ठीक है। भिन्नों का भाग किस तरह से करा जाता है बहुत आसान से तरीके से सीखेंगे, कुछ इसमें कुछ विशेष नहीं है। अगर फिर भी आपको लगता है कोई दिक्कत परेशानी है तो आप हमें कमेंट करेंगे और बताएंगे कैसे कि क्या दिक्कत है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अब देखेंगे भिन्नों का भाग जो होता है वो किस तरह से होता है, ठीक। देखो जरा, बहुत आसान तरीके से हम लोग सीख जाएंगे यहाँ पर। जैसे मान लीजिए लिखा हुआ है 2/3 और इसको डिवाइड करना है 2/3 से, ठीक। तो होता क्या है प्यारे साथियों, देखिए भाग करने के लिए जो बाद वाली जो fraction होती है उसको पलट देते हैं, यानी कि इस तरह से 3/2, यानी अंश हर बन जाएगा और हर आपका अंश, इसको ऐसे करके हमने पलट दिया, ठीक है। यानी 3 ऊपर पहुंच गया, 2 नीचे पहुंच गया और गुणे का साइन लग जाता है। अब इसको कर सकते हो, 2 से 2 कैंसिल हो गया, यानी 1 इस तरह से, 3 एकम 3 हो गया, तो देखो एक आया, एक एकम एक, एक एकम एक, तो आंसर कितना हो जाएगा 1। एक और सवाल देखो, जैसे प्यारे साथियों बहुत आसानी से कर पाएंगे। मान लीजिए 4/9 लिखा है और इसको डिवाइड करना है 2/3 से, तो प्यारे से महारथियों कितना होगा, 4/9 मल्टीप्लाई 3 ऊपर पहुंच जाएगा यानी अंश बन जाएगा, 2 नीचे पहुंच जाएगा, तो 3 3 एकम 3 और 3 तिया 9, 2 एकम 2 और 2 दूनी 4, तो फाइनली आपका जो आंसर 2 एकम 2 होगा और अपॉन में 3 एकम 3, ये इस तरह से 2/3 आपका बन जाएगा। बात क्लियर, सभी को बेहतरीन तरीके से हर एक बात समझ में आ रही होगी। मतलब क्या है, अगर भाई भाग का साइन लगा है, डिवाइड का साइन लगा है, तो बाद वाली जो भिन्न है वो पलट जाती है या उलट जाती है, जो भी आप समझे। कहने का मतलब ये अंश था वो हर बन गया, हर था वो अंश बन गया। यहाँ पर बात सभी साथियों को बेहतरीन तरीके से समझ में आ रही होगी। तो इस तरह से भाग किया जाता है। अब मेरे प्यारे साथियों देखो, कुछ सवाल मैं करूंगा, 2-3 सवाल और मैं करूंगा जो आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक, ध्यान से समझिएगा। एक बहुत प्यारा सवाल UPTET 2016 में पूछा गया था, मैं बिल्कुल कराऊंगा उसको, थोड़ा सा बस बने रहिए मेरे साथ। बहुत प्यारा सवाल पूछा गया था इसी पर, ठीक है। अच्छा, एक बात और समझते हैं यहाँ पर, फिर आगे बढ़ेंगे। जैसे मान लो 3/5 है और डिवाइड लगा हुआ है 3/5 और का लगा हुआ है, का लिखा हुआ है 3/5। देखो प्यारे साथियों, यहां पर ध्यान रखेंगे। वैसे आप जानते हैं कि का का मतलब होता है गुणा, आपने सुना होगा का का मतलब होता है गुणा। वैसे आपने सुना का का मतलब क्या होता है, गुणा होता है। लेकिन जब का लगा हो और भाग का साइन लगा हो तो सबसे पहले हमें का का जो पोर्शन है, यानी इस वाले पोर्शन को पहले हमें सॉल्व करना होगा, इस वाले पार्ट को हमें सॉल्व करना होगा। वैसे आप सभी ने सुना होगा कि पहले भाग करते हैं फिर गुणा करते हैं। होगी तो यहाँ पर गुणा, अगर गुणे का साइन लगा होता, समझिएगा, अगर गुणे का साइन लगा हो तो पहले हमें इतना वाला भाग यानी भाग वाला जो पोर्शन है वो पहले सॉल्व करना पड़ता। लेकिन अगर का लगा हुआ है, का का मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो का का मतलब मल्टीप्लाई पहले इसको ऐसे करना पड़ेगा हमें। 3 तिया आपका 9 हो जाएगा और 5 पंजे हो जाएगा 25। अब हम इसको भाग को सॉल्व कर लेंगे, यानी 3/5 मल्टीप्लाई में 5 25 आपका ऊपर हो जाएगा, पहुंच जाएगा, 9 आपका नीचे, 5 पंजे होता है 25 और 3 तिया हो जाता है 9। तो फाइनली जो आंसर बनेगा 5 अपॉन कितना बनेगा, 3 बनेगा। बात क्लियर है, समझ लीजिए दोनों में अंतर क्या है, फिर समझा दूं मैं आपको। अगर ये ऐसे है तो हमने ऐसे सॉल्व किया, समझ लीजिए।
3/5। अगर ये ऐसे करके होता, पहले से ही ये सवाल ऐसे करके लिखा होता, समझ लीजिए आप बात को, अगर ये सवाल ऐसे होता तो आपको पता है कि पहले हम लोग भाग करते हैं, फिर गुणा करते हैं, फिर जोड़ते हैं, फिर घटाते हैं। ये सब जानते हैं आप सभी साथी जानते होंगे, पहले भाग फिर गुणा फिर जोड़ फिर घटाना। लेकिन भाग से पहले भी हम करते हैं का, ये अभी हम लोग पढ़ेंगे बोर्ड मास का जब रूल पढ़ते हैं तो वहां पर होता है, तो उससे पहले हम का करते हैं। का का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, आखिरकार होता है मल्टीप्लाई है, लेकिन हमें पहले भाग से पहले जो है इस वाले पोर्शन को सॉल्व करना होगा अगर का लिखा है तब। अगर मल्टीप्लाई लगा है तो उससे पहले भाग, जैसे यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन है, इसका मतलब पहले हमें इतना वाला जो भाग है ये भाग इसको सॉल्व करेंगे तो 3/5 और मल्टीप्लाई में 5/3 इस तरह से बन जाएगा और गुणे में 3/5। अब आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। 3 से 3 कैंसिल हो जाएगा, 5 से 5 कैंसिल हो जाएगा, एक 3 बचा एक 5 बचा, तो 3/5 इसका आंसर होगा। अब देखो आंसर में कुछ परिवर्तन है, बिल्कुल आप देख पा रहे हैं, यहाँ 5/3 आ रहा है, यहाँ पर 3/5 आ रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि ध्यान रहे, जब का का साइन लगा हो यानी का लिखा हो तो पहले हमें मल्टीप्लाई करनी ही करनी पड़ेगी, फिर जाके भाग करना पड़ेगा। अगर आपका गुणे का सी साइन लगा है तो पहले हम लोग भाग करेंगे फिर गुणा करेंगे। बात क्लियर? देखो हमने पहले भाग को गुणे में कन्वर्ट कर दिया, अब हमने इसको सॉल्व कर लिया। ठीक है, एक आध सवाल और देखते हैं, फिर आपको और अच्छे से क्लियर हो पाएगा, फिर मैं एक बेहतरीन आया हुआ सवाल कराता हूं। ठीक है भाई, बिल्कुल। छोटी छोटी बातें हैं जो परेशान करती हैं आपको। और ये का वाला सवाल है, का और भाग वाला, ये 2016 में पूछा हुआ सवाल है, मैं कराऊंगा अभी, चिंता ना करो। चलो एक और सवाल देखते हैं। 2/5 है का, 5/2 है और डिवाइड 3 अपॉन, मान लीजिए मैं लिख दिया 2 है, ऐसे लिख दिया। एक ये सवाल हो रहा है और प्यारे साथियों एक ये सवाल है 2/5 मल्टीप्लाई 5/2 डिवाइड 3/2। तो इन दोनों में अंतर क्या है आपको पता होना चाहिए। का है लगा हुआ तो इसका मतलब पहले इतना वाला जो ये जो पार्ट है इसको सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई 5 दूनी 10 और 2 पंजे 10। ठीक, अब देखो भाग लगा है तो गोड़े में ऐसे बन जाएगा ये। अब कर सकते हो इसको हमने सॉल्व कर लिया, ये लिख लिया। अब भाग का साइन लगा है तो मल्टीप्लाई 2/3 आ जाएगा, 10 एकम 10, तो इसमें कुछ बचा ही नहीं, 2/5 आपका ये आंसर हो जाएगा। इसमें देखो तो इसमें पहले भाग को सॉल्व करना पड़ेगा, I hope आप समझ पा रहे हो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। तो भाग करेंगे तो 5/2 है, इसको पलट देंगे तो ये आपका 2/3 बन जाएगा। 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा और कुछ कैंसिल है, 5 से 5 कैंसिल, तो आपका 2 और अपॉन में 3, 2/3 इसका आंसर हो जाएगा। बताओ बात क्लियर है? तो I hope आप समझ पा रहे हैं कि जब भाग का साइन लगा होता है, गुणे का साइन लगा होता है, तो पहले भाग को सॉल्व करेंगे, और अगर आपका का लिखा है और भाग का साइन लगा है तो पहले का का मतलब पहले इसको गुणा कर लेंगे, फिर हम बाद में भाग करेंगे। बात यहां तक क्लियर है। अब एक बेहतरीन सवाल जो UPTET 2016 में पूछा हुआ सवाल है उसको हम लोग लगाएंगे बेहतरीन तरीके से। यहां तक सभी साथियों को समझ में आ रहा होगा। चलो, तो एक आया हुआ सवाल है आपका UPTET 2016 में, इसको हम लोग कर लेंगे फटाफट से। देखो जरा, बहुत प्यारा सवाल है ये और बढ़िया सवाल है। सवाल क्या है देखो, ये सवाल पूछा गया था 2016 में, मैं पहले ही बोल चुका हूं। 1/5 डिवाइड 1/5 का 1/5, ये ऐसे करके है, और अपॉन में 1/5 का 1/5 डिवाइड 1/5, ये ऐसे करके है, का सरलीकरण। ये सवाल पूछा गया था इस तरह से, का सरलीकरण है, और ये UPTET 2016 में पूछा हुआ एक बेहतरीन सवाल है। ठीक है, तो फटाफट से इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे आसानी से। ठीक, देखो तो जब भी मैंने बोला का लगा होगा तो पहले हमें का वाले पोर्शन को सॉल्व करना होगा। तो ये आपका डिवाइड ऐसी रहेगा, का का मतलब मल्टीप्लाई, एक एकम एक और पंजे पंजे 25, बात क्लियर, अपॉन में आ जाओ। फिर इसको सॉल्व करेंगे, 1/25 हो जाएगा ये, पंजे पंजे 25 और डिवाइड 1/5। इतनी बात सबको समझ में आ रही होगी। अब मेरे प्यारे साथियों, आपको पता है जब भाग का साइन लगाओ तो बाद वाली जो भिन्न होगी वो पलट जाती है, तो 25/1 आ जाएगा और यहाँ पर 1/25 ये हो जाएगा मल्टीप्लाई में 5/1 हो जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लो, 5 पंजे हो जाता है 25, 5 एकम 5 पंजे हो जाता है 25। अब देखो 5 एकम 5 होगा और अपॉन में 1 है ना, 1 एकम 1, 1 यहाँ पर भी 1 होगा क्योंकि 5 एकम 5 आएगा ना, 1 एकम 1 आ जाएगा अपॉन 5 एकम 5 हो जाएगा। अब देखो जब भी इस तरह का सवाल दिखाई दे आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है इस चीज़ को लेकर। देखो अंदर वाले, देखो बाहर वाले नंबर है इनकी गुणा हो जाएगी और अंदर वाले नंबर है इनकी गुणा हो जाएगी। तो देखो क्या होगा, 5 की गुणा ऊपर 5 से हो जाएगी और अपॉन में 1 की मल्टीप्लाई 1 से हो जाएगी।
तो आप कह सकते हो पंजे पंजे 25 और अपॉन में 1, या इसको बोल सकते हैं केवल हम 25 इसका आंसर। बताओ बात क्लियर? एक बार फिर सवाल को समझ सकते हो। पहले हमने क्या किया, का वाले पोर्शन को सॉल्व किया, यानी कि 1 एकम 1 और पंजे पंजे 25, ये देखो आ गया, आसानी समझ पा रहा है। यहाँ पर भी का वाले को सॉल्व किया हमने तो 1 1 एकम 1 पंजे पंजे 25, 1/25। अब देखिए 1/5 ये आ रहा है, मल्टीप्लाई में क्या होगा 25 ऊपर पहुंच जाएगा और 1 अपॉन में आ जाएगा। ऐसी 1/25 मल्टीप्लाई में 5/1 बन जाएगा। तो 5 एकम 5 पंजे 25, 5 से काटा पंजे पंजे 25, 5 एकम 5 1 एकम 1 बन जाएगा इस तरह से, और 1 एकम 1 और 1 पंजे 5 बन जाएगा। तो पंजे पंजे 25 मैंने कहा बाहर बाहर वाले नंबर्स की मल्टीप्लाई, क्योंकि बाहर आपका ये है और अंदर वाले दोनों ये हैं, तो 1 एकम 1 बन गया, 25/1 यानी 25 हमारा आंसर हो गया। तो ये बेहतरीन सवाल आपका UPTET 2016 में पूछा हुआ सवाल है। तो मुझे उम्मीद है कि हमारा जो भाग वाला सिस्टम है या गुणे वाला सिस्टम है या फिर का लिखा होता है, इन बातों को आप बेहतरीन तरीके से समझ पाए होंगे। मेरे प्यारे साथियों, आगे बढ़ते हुए कुछ और बेहतरीन सवालों को लेते हैं, कुछ और बेहतरीन सवालों को लेंगे। बस आप हमारे साथ लगातार बने रहिए। कोई डाउट है, किसी तरह कोई समस्या है तो बिल्कुल आप कमेंट करके बताते रहें और हम आपके सवालों को भी लेंगे। चलो फटाफट से अब आगे बढ़ेंगे कुछ बेहतरीन सवालों की तरफ। देखो कुछ इस तरह के सवाल आपने इसको देखे होंगे जिनको हम बोलते हैं सतत भिन्न या फिर बोलते हैं लंगड़ी भिन्न। जैसे क्वेश्चन मैंने कुछ लिखा इस तरह से, 1 + 1 अपॉन, समझिएगा 1 + 1 अपॉन 1 + 1 अपॉन 1 + 1 अपॉन 2, ऐसे लिखा हुआ है। इसको सॉल्व करना है, इसको हल करना है। तो आपने अगर देखोगे तो ये कहलाती है लंगड़ी भिन्न कहलाती है, सतत भिन्न कहलाती है। तो इस तरह के सवाल सॉल्व कैसे करने होते हैं, इनका कभी हम पूछ लेते कि इनका मान बताओ क्या होगा। तो इस तरह के सवाल बहुत ज़्यादा आसान होते हैं, कुछ भी नहीं, ध्यान से समझेंगे। 1 + 1 अपॉन, देखो मैं हर एक स्टेप नहीं लिखूंगा, बस आप समझते हुए चलो, क्योंकि हर स्टेप लिखना सही भी नहीं, ध्यान सुनो। देखो पहले मतलब नीचे से सॉल्व करते हुए चलेंगे। पहले इतने वाले पोर्शन को सॉल्व कर सकते हैं हम क्या, बताओ ध्यान से। बिल्कुल कर सकते हैं। मैंने बताया कि 2 एकम 2 और 1 3, 3 अपॉन कितना आएगा, 2 आएगा। बात कुछ क्लियर हो रही है? मतलब हमने इसको सॉल्व किया तो 3 अपॉन 2 आएगा, ठीक है। यानी इसको हम, मैं मिटा रहा हूं इसको, आप आराम से नोट कर लीजिएगा।
यहां पर हम कितना लिख देंगे, 3/2। चिंता ना करो, अभी एक दो सवाल और कराऊंगा। 3/2 ऐसे बन जाएगा। अब ये बताओ 3/2 तो बन गया, लेकिन ये 2 कहाँ जाएगा, 2 आपका चला जाएगा ऊपर, यानी कि 2 अगर ऊपर चला जाएगा तो यहाँ पर 2 × 1 बन जाएगा, और 2 × 1 का मतलब आप कहेंगे तो ये 2 एकम 2 बन जाएगा। बात क्लियर। अब देखो फिर से वही फॉर्मेट, 3 एकम 3 और 2 कितना 5/3, 3 एकम 3 और 2 कितना 5/3, यानी कि हमने इसको सॉल्व करके कितना लिखा, 5/3 लिखा है, तो इसको लिख सकते हैं 5 अपॉन कितना 3। अब क्या होगा, 3 आपका फिर से ऊपर पहुंच जाएगा। अगर 3 आपका फिर से ऊपर चला जाएगा तो 3 आपका ये इस तरह से बन जाएगा। मतलब क्या है, अब ये हमारे पास बन गया 3 एकम 3, यानी केवल 3 रह जाएगा। अब देखो फिर से सॉल्व करो, 5 एकम 5 3 8, यानी कितना होगा 8/5। समझ में आ रहा है, 5 एकम 5 3 8/5, यानी कितना हो जाएगा ये हो जाएगा 8/5। अब फिर से देखो 5 आपका ऊपर पहुंच जाएगा तो 1 प्लस 5/8 हो जाएगा ना, तो 5 एकम 5। अब देखो 8 एकम 8 और 5 13/8 आपका आंसर। बिल्कुल आप समझ पा रहे होंगे, नहीं समझ पाए हैं तो इसका तो आंसर फिलहाल 13/8 हो जाएगा। आप और सवाल देखो, आपको और अच्छे समझ में आएगा। देखो जरा, जैसे मान लो मैंने क्वेश्चन लिखा 1 माइनस 2 अपॉन 1 प्लस 1, 1 माइनस 2 अपॉन 3, ऐसे करके मैंने माइनस भी लगा लिया प्लस भी लगा लिया, जिससे दिक्कत ना आए आपको। तो देखो मैं अब स्टेप बाय स्टेप सॉल्व कर रहा हूँ, आपको समझने में आसानी रहेगी। 1 प्लस, पहले हम इतने को सॉल्व कर सकते हैं केवल, तो 3 एकम 3 होगा, घटेगा कितना 2, जब 3 एकम 3 2 घटेगा यानी 1, यानी कितना आ जाएगा, ऐसे होगा, एक तो ये वाला एक ये वाला, यहाँ पर 3 एकम 3 2 घटेगा 1/3 आ जाएगा। अब 3 आपका चला जाएगा ऊपर, 3 आपका ऊपर जाएगा 1 माइनस 2 अपॉन 1 प्लस 3 ऊपर, 3 एकम कितना 3 और अपॉन में कितना 1, ठीक है, ऐसे पहुंच जाएगा ऊपर 3 एकम 3 नीचे अपॉन में 1, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये 3 एकम 3 को क्या लिख सकते हैं, 3 अपॉन 1 का मतलब हो गया 3, तो 3 और 1 कितना हो गया 4। तो यहाँ पर आप लिखेंगे 1 माइनस 2 अपॉन, तो 3 और 1 हो गया 4, तो 2 एकम 2 और 2 दूनी 4, ठीक है, ये कैंसिल भी कर सकते हैं। तो 2 एकम 2 कितना मत घटेगा, 1 घटेगा, तो 2 में से 1 घटेगा, 2 एकम 2 और 1 घटेगा 1/2 आ जाएगा, 1/2 आ जाएगा। आप बात को समझ पा रहे होंगे, नहीं समझ पाए एक और सवाल देखो।
एक और सवाल देखो, बिल्कुल आप समझ पाएंगे, निश्चिंत रहिए, आप समझ पाएंगे सवाल को। और कई बार इस तरह के सवाल एग्जाम में पूछ लेते हैं, हालांकि UPTET में नहीं पूछा गया, लेकिन चांस है कि आ सकता है। देखो क्वेश्चन लिख लिया मैंने इस तरह से, 2 + 1 अपॉन 1, या मैंने 2 लिख दिया यहाँ पर, 3 अपॉन 1 प्लस 1 अपॉन 2। तो कैसे सॉल्व करोगे देखो, पहले इतने को सॉल्व करो तो 2 एकम 2 और 1 जोड़ोगे 3/2 हो जाएगा, ये ऐसी रहेगा, ये 2 प्लस 3 भी ऐसी रहेगा, ये 2 एकम 2 और 1 3/2 हो जाएगा और 2 आपका ऊपर पहुंच जाएगा, यानी कि गुणा हो जाएगी 3 से, तो 2 प्लस 1 अपॉन 2 प्लस 2 3 6 है ना, 2 से गुणा हो जाएगी 3 की, 2 3 6 और बटे कितना 3। अगर कैंसिल होते हैं ना ऊपर नीचे तो कैंसिल कर लेते हैं, 2 3 एकम 3, 3 दूनी कितना 6, तो यहाँ पर तो ये 2/1 है ना, 2 अपॉन 1 है तो ये 2 कहलाएगा, 2 और 2 कितना हो जाएगा 4, यानी कि प्यारे साथियों 2 प्लस 2 और 2 कितना 4, यानी 1 अपॉन कितना हो जाएगा 4, ठीक है, 2 और 2 कितना 4, तो 4 दूनी 8 और 1 जोड़ेंगे यानी 9 अपॉन 4 इसका आंसर हो जाएगा, 9 अपॉन 4 इसका आंसर, 4 दूनी 8 1 9 और अपॉन में 4। घटाने को बोलेंगे तो माइनस हो जाएगा, जोड़ने को बोलेंगे तो प्लस हो जाएगा। बहुत आसानी से आप इस बात को बेहतरीन तरीके से समझ पा रहे होंगे। प्यारे साथियों आगे बढ़ेंगे, अब कुछ सीरीज वाले सवाल हैं उनको करने की कोशिश करते हैं और ध्यान से सुनेंगे। इस तरह के सवाल बहुत ज़्यादा UPTET junior में तो पूछे ही जाते हैं, पेपर 2 में, पेपर 1 में भी बिल्कुल पूछे जाने की संभावना है, ध्यान से समझेंगे। देखो ज़रा कुछ सीरीज वाले सवाल हैं, बेहतरीन सवाल। जैसे मान लो लिखा हुआ है 1 into 1 upon 3 into 4 plus 1 upon 4 into 5 plus 1 upon 5 into plus 6 up into ऐसे करके लिखा हुआ है। इस तरह को सीरीज वाले सवाल बनते हैं, ठीक है, बहुत आसानी से हम लोग कर पाएंगे। सबसे पहली बात, आपका डिफरेंस अगर इस तरह का सवाल होगा तो इक्वल होगा। इन दोनों में डिफरेंस देखो, इन दोनों में देखो, इन दोनों में एक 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 डिफरेंस आ रहा है। 3 और 4 में एक का अंतर है, 4 और 5 में एक का अंतर है, 5 और 6 में, 6 और 7 में एक का अंतर है। बात क्लियर हो पा रही है? अगर डिफरेंस इक्वल होता है तो इस तरह की सीरीज कैसे सॉल्व करते हैं, छोटी ट्रिक याद रखेंगे, 1 अपॉन अंतर यानी डिफरेंस, फिर प्रथम माइनस अंतिम, ये ऐसे करके हो जाता है। अब देखो अंतर कितने कितने का आ रहा है, एक एक का आ रहा है, तो एक हो गया इस तरह से। प्रथम क्या हो जाएगा, प्रथम लेंगे आप इस तरह के 1/3 लेंगे माइनस, और अंतिम लेंगे आप 1 अपॉन कितना, 7, 1/7। तो यहां पर आप देखो ये तो 1 हो गया, इसी आवश्यकता नहीं, चाहे 1 लिखो या ना लिखो, क्योंकि 1 की मल्टीप्लाई इधर होगी तो 1 से मतलब नहीं पड़ेगा कुछ भी। इसको सॉल्व करो, एलसीएम लेके 7 3 21, 3 से भाग करो, 3 नेम 27, 9 एकम 9 ऊपर आ जाएगा, माइनस 7, सॉरी 21 आएगा, 27 क्यों आएगा भाई, 3 सत्ते 21 आएगा एलसीएम। 3 से भाग करो 7 आ जाएगा, 7 एकम 7, 7 से भाग करो 3 आएगा, 3 एकम 3 हो जाएगा। यहां पर लिखना चाहो लिख लो, 1 इंटू एस करके बनेगा ना, आवश्यकता है नहीं इसकी। 7 में से 3 जाएगा 4 और अपॉन में 21, तो 4/21 हमारा आंसर हो जाएगा। इसमें कोई डाउट किसी को नहीं होना चाहिए। बहुत आसान सी बात समझने की कोशिश करेंगे, जब आपका अंतर कैसा हो, इक्वल हो, तो अंतर इक्वल होता है तो 1 अपॉन अंतर प्रथम माइनस अंतिम, ये लगा देते हैं। देखो अभी एक और सवाल करते हैं, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। मान लीजिए मैंने बोला सवाल ऐसे लिखा हुआ है, ये ऐसे करके सवाल लिखा है, तो मैंने क्या बताया, 1 अपॉन अंतर, अंतर कितने कितने का है, 2 2 का है, 2 2 का अंतर यानी 1/2 आ जाएगा। फिर प्रथम कितना लगाएंगे आप यहाँ पे, 1/3 लगाएंगे, माइनस लास्ट कितना लगाएंगे यहाँ पर, 1/11 लगा देंगे। इस तरह से बहुत आसानी से कर पाएंगे। 1/2 मल्टीप्लाई में आगे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर 11 तिया होता है 33, क्योंकि 33 ही लासा आएगा यहाँ पर। 3 से भाग करेंगे इसको 11, 11 से गुणा करेंगे 1 की, 11 एकम 11, माइनस 11 से भाग 11 तिया 33 और 3 एकम कितना हो जाएगा 3। तो 1/2 गुणे यहाँ पर कितना बच रहा है, 11 में से 3 जाएगा आपका 8 और अपॉन कितना 33, 2 चौक हो जाएगा 8, तो आंसर बच्चों आ जाएगा 4/33। बात को समझ में आ रही है? बेहतरीन तरीके से आप हर एक बात समझ पा रहे होंगे, ऐसी हम उम्मीद कर रहे हैं। कोई भी समस्या है किसी तरह की आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अभी हम एक दो सवाल और बेहतरीन सवालों की तरफ बढ़ेंगे। जैसे मेरे प्यारे साथियों, कई बार क्या होता है, यहाँ पर हमारे जैसे नीचे जो संख्या है वो फैक्टर करके लिखा हुआ है। कई बार ऐसा होता है कि फैक्टर करके नहीं दिया होता है तो हमें वहां पर पहले फैक्टर करने होते हैं। ठीक है, कैसे सवाल, जैसे मान लीजिए मैं सवाल लिख रहा हूं, सवाल मान लीजिए कुछ ऐसा लिखा हुआ है 1/12 प्लस 1/20 और प्लस 1/30 और प्लस 42 और प्लस 1/56। ठीक है, कई बार इस तरह से संख्या दे दी जाती है। तो मेरे प्यारे साथियों फैक्टर करना होता है। देखो बहुत आसान तरीके से इसको हम लिख सकते हैं 3 × 4, लेकिन ध्यान रहे जब सवाल इस तरह का आए तो क्या होगा, फैक्टर ऐसे करेंगे, बढ़ते हुए क्रम में लिखेंगे। 3 गुणे 4 भी लिख सकते हैं इसको, 4 गुणे 3 भी लिख सकते हैं, लेकिन हम 3 गुणे 4 लिखेंगे। फिर अब देखो इसको लिखेंगे 4 गुणे कितना लिखेंगे 5, बात क्लियर। इसको लिखेंगे 4 गुणे 5, फिर यहां पर 5 गुणे 6, फिर 6 गुणे कितना 7, 6 कितना होता है 42, फिर देखेंगे 7 गुणे 8, 60 कितना होता है 56। बात समझ में आ रही होगी आपको, बेहतरीन तरीके से समझ पा रहे होंगे कि भाई इस तरह चीज़ें बन रही हैं। तो जब आप फैक्टर करेंगे तो आप खुद ब खुद मालूम पड़ जाए कि हाँ 3 से 4, 4 से 5, 5 से 6, देखो 5 से 6, 6 से 7, 7 से 8, है ना, बढ़ता हुआ क्रम बनते हैं। अब क्या करेंगे, 1 अपॉन अंतर कितने कितने का आ रहा है, देखो सभी में एक का अंतर आ रहा है, सभी में एक का अंतर, जरूरी नहीं एक का अंतर आए, जरूरी नहीं दो का अंतर आए, जरूरी नहीं तीन का अंतर आए, अंतर समान होना चाहिए। अंतर कुछ भी हो सकता है, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार, जितना भी हो जाए, बस सभी में अंतर कैसा आना चाहिए, समान आना चाहिए। 1 अपॉन 1, फर्स्ट क्या लगाओगे, फर्स्ट लगाओगे 1 अपॉन आपका 3 लगाओगे, और लास्ट, बस फर्स्ट और लास्ट लेना है भाई, 1 अपॉन 8 लगा दोगे इस तरह से। तो ये तो एक हो गया, इसको लिखो ना लिखो, और यहाँ पर 8 3 24 होगा, 3 से भाग करोगे तो 8 आ जाएगा और 8 से भाग करोगे 3 आ जाएगा। तो प्यारे साथियों यहाँ पे कितना बनेगा, 5/24 बन जाएगा, 8 में से 3 जाएगा 5, 5/24 ये आपका सवाल बन जाएगा। बताओ बिल्कुल अच्छे से क्लियर आ रहा है। तो इस तरह से ये सवाल होते हैं, बेहतरीन तरीके से आप इस चीज़ को समझ पा रहे हैं। एक काम करते हैं, एक और सवाल देखते हैं। मान लीजिए प्यारे साथियों आपका लिखा है 1/3 और प्लस ऐसे लिखा है, ऐसे लिखा है, ये ऐसे लिखा हुआ है। तो करेंगे क्या, इसको लिख लेंगे 1 × 3 और इसको लिख लेंगे 3 × 5, और इसको लिख लेंगे 5 इंटू 7 और इसको लिख लेंगे 7 इंटू 9। अब आप देख सकते हैं 1 3 3, देखो 3 पंजे 15, 5 सत्ते 35, 7 9 63। देखो 3 से एंड हुआ, 3 से शुरुआत हुई है, 5 से एंड हुआ, 5 से शुरुआत हुई है, 7 से एंड हुआ, 7 से शुरुआत हो रही है। अब फटाफट से कर लेंगे। अंतर कितने कितने का आ रहा है, 2 2 का अंतर यहाँ पर आ रहा है, 1/2। फर्स्ट कितना लगाएंगे, 1/1 लगाएंगे या 1 लिख लेंगे, बात एक ही है। 1/1 का मतलब 1 हो गया, माइनस लास्ट कितना लगाएंगे आप, 1/9 लगा लेंगे। अब यहां पर सॉल्व कर सकते हैं आसानी से, 1/2, 9 एकम 9, 1 घट जाएगा तो 8/9 आ जाएगा। यहां पर हम मल्टीप्लाई का साइन लगा सकते हैं, 2 चौक 8, यानी कि 4/9 इस सवाल का आंसर हो जाएगा। 4/9 इस सवाल का आंसर हो जाएगा। उम्मीद है कि आप इस सवाल को भी समझ पाए होंगे। एक और बेहतरीन सवाल लेते हैं, एक और बेहतरीन सवाल लेते हैं। आप बस कॉपी पर अच्छे तरीके से नोट्स बनाते रहो। ये हमारा भिन्न वाला टॉपिक आज फिनिश हो जाएगा, ठीक है, भिन्न वाला टॉपिक हमारा फिनिश हो जाएगा बेहतरीन तरीके से। अगला क्वेश्चन लिखेंगे प्यारे साथियों, बढ़िया सवाल लिखेंगे। एक और प्रश्न फटाफट से, क्या एक काम करेंगे आप सभी साथी, चलो मैं करके दिखाता हूं। क्वेश्चन क्या है, ये लिखा हुआ है 1 इंटू इस तरह से प्लस 2 इंटू 3 है और प्लस 3 इंटू 4 है, इस तरह से ये चलता चला जा रहा है और प्लस ऐसे करके आ रहा है। ये डेड डैश लगा हुआ है, आगे भी चल रहा है, मतलब क्या है 1/4 इंटू 5 होगा प्लस 1/5 इंटू 6 होगा, ऐसे चलता चला जा रहा है। तो तरीका तो भाई अपनाना है। कई बार अगर डेड डैश लगा हो तो आप बिल्कुल डाउट ना रहे आपके मन में, इसलिए मैं इस सवालों को करा रहा हूँ, इसका आवश्यकता वैसे नहीं है। तो डिफरेंस कितने का आ रहा है, एक का, 1 अपॉन अंतर, अंतर एक एक का आ रहा है। फर्स्ट क्या लोगे, 1/1 यानी 1 लोगे। लास्ट क्या लोगे, 1/100 लोगे, इस तरह से, है ना। और ये 1 का मतलब कोई दिक्कत नहीं, 1 हो गया। और यहाँ पर 100 एकम 100 में से 1 घटेगा, 100 एकम 100 माइनस 1, 99 बटे कितना होगा, 100 होगा। ये हमारा क्या हो जाएगा, इस सवाल का आंसर हो जाएगा। बहुत आसान सी बात आप समझ पा रहे होंगे। तो इस तरह के सवाल हम आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। दो सवाल और लेते हैं, दो सवाल और लेते हैं, ये थोड़े से अलग हैं, इनसे ध्यान से देखो, ये भी बेहतरीन सवाल है, एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं आपको। ये ऐसे करके सवाल है, ऐसे करके सवाल आप लिख सकते हैं। ये इस तरह का सवाल है, ठीक है। अगर इस तरह को सवाल दिखाई दे तो ध्यान रहे, इसको थोड़ा जब सॉल्व करेंगे तो बीच वाले जितने भी हमारे पास संख्याएं हैं या अंश या हर हैं वो सब के सब कैंसिल हो जाएंगे। पहले वाले भिन्न में कुछ बचता है और अंतिम वाले भिन्न में कुछ बचता है। देखो अभी आपको मजा आएगा इस सवाल में, बहुत प्यारा सवाल है। देखो 2 एकम 2, 2 एकम 2 यानी 2 एकम 2 हो गया और एक घटेगा तो 1/2 आ जाएगा, 1/2। 3 एकम 3 और एक माइनस होगा तो 2/3 आएगा। ऐसे करके 4 में से 4 एकम 4 में से एक घटेगा 3/4 आएगा। ऐसे ही 5 एकम 5 में से एक घटेगा तो 4/5 आएगा। ऐसे आपका चलता रहेगा। ऐसी 100 एकम 100 में से 1 माइनस होगा तो 99/100 आएगा। इसी तरह से अगर इससे पहले वाला जो सॉल्व होगा 1 माइनस 1/99 होगा तो वहां पर आपका 98/99 आएगा। इस तरह से चलेगा। तो होगा क्या, देखो ये देखो ध्यान से देखना कैसे कैंसिल होगा। 2 से 2 कैंसिल, 3 से 3 कैंसिल, 4 से 4 कैंसिल, 5 से 5 कैंसिल, 6 से 6 कैंसिल, 7 से 7 कैंसिल, 8 से 8 कैंसिल, ऐसे करके 8 98 से 9, देखो ना यहाँ पे 98 होगा तो 98 से 98 कैंसिल, ऐसे ही 99 से 99 कैंसिल। अब 100 क्या है, कुछ है ही नहीं तो 100 कैंसिल होगा ही नहीं। ऐसे यहाँ पर यहाँ 1 रह गया तो 1 अपॉन कितना आंसर हो गया 100, क्योंकि 1 आपका ऊपर रह गया और 100 यहाँ रह गया। इस तरह से 1/100 मतलब क्या है दोस्तों, देखो 2 कैंसिल, 3 से 3 कैंसिल, 4 से 4 कैंसिल, 5 से 5 कैंसिल, 6 से 6 कैंसिल, 7 से 7 कैंसिल, 8 से 8 कैंसिल, 9 से 9 कैंसिल, ऐसे ही 98 से 98 कैंसिल हो जाएगा, 99 से 99 कैंसिल हो गया, कितना बचा आपके पास 100। तो ऊपर आपका 1 बचा, नीचे 100 बचा, तो 1/100 आपका बेहतरीन तरीके से आंसर आप टिक कर सकते हैं। एक और सवाल लेंगे, ये तो आपका था माइनस वाला, ठीक। अगर मान लीजिए सवाल में, अगर मान लीजिए इस सवाल में ऐसे करके हो, कैसे करके हो भाई, कुछ नहीं, ये सवाल ऐसे करके ये प्लस लगा दिया जाए मान लीजिए सवाल में। अब मैंने प्लस लगा दिया, अब क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं, ऐसे ही करेंगे, बस जोड़ेंगे, 2 एकम 2 और 1 3/2 हो जाएगा, 2 1 3 एकम 3 और 1 4/3 हो जाएगा, 4 एकम 4 और 1 5/4 हो जाएगा, 5 एकम 5 और 1 6/5 हो जाएगा, ऐसे फिर 7/6 हो जाएगा, ऐसे आपका चलता रहेगा। फिर आगे 100 एकम 100 और 1 101 बटे कितना हो जाएगा 100, है ना। और उससे पहले क्या होगा, उससे पहले क्या होगा, 100/99 हो जाएगा। ये आपका इस तरह से चलता रहेगा। तो अब देखो पिछले सवाल में ऐसे अगर कैंसिल होता है, कैंसिल हो रहा था, अब इसमें ऐसे कैंसिल हो रहा है, 3 से 3 कैंसिल, 4 से 4 कैंसिल, 5 से 5 कैंसिल, 6 से 6 कैंसिल, 7 से 7 कैंसिल, 8 से 8, 9 से 9, 99 से 99, 100 से 100 बात कुछ क्लियर है, ऐसे कैंसिल हो तो चला। अब देखो 101 कैंसिल क्यों नहीं हुआ, क्योंकि आगे यहाँ पर कुछ लिखा नहीं है, तो 101 से वरना 101 भी कैंसिल हो जाता, लेकिन यहाँ पे कोई संख्या है ही नहीं आगे, तो यहाँ पर आपका ऊपर आपका 101 बच रहा है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, और यहाँ पर आपका 2 बच रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा 101/2, 101/2 आपका आंसर होगा। तो प्यारे साथियों, जो भी हमने इंपॉर्टेंट बातें थी भिन्न से संबंधित, जितने भी जोड़ना घटाना गुणा भाग सीरीज वाले सवाल, ठीक है, कैसे करके छोटी भिन्न निकालते हैं, कैसे बड़ी भिन्न निकालते हैं, घटते क्रम में कैसे लिखते हैं, बढ़ते क्रम में कैसे लिखते हैं, उन सभी पर हम चर्चा कर चुके हैं। बाकी अगर कोई भी डाउट है तो बिल्कुल आप अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। सभी साथियों को धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। सभी साथियों को धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और हाँ, कमेंट करना ना भूलिए, क्लास कैसी लगी ज़रूर बताइएगा।